हेलो एवरीवन, आज हम एक रिपोर्ट राइटिंग का टॉपिक जो है डिस्कस करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस बार, क्योंकि हमने देखा है stray dogs की जो प्रॉब्लम्स है बहुत ज़्यादा बढ़ गई है हमारे मेनली इन URBAN AREAS के अंदर। हमने ऐसे इंसिडेंट सुने हैं केरला के अंदर, नोएडा के अंदर, जहाँ पे छोटे बच्चों पे या फिर फैमिली मेम्बर्स पे अटैक किया है डॉग्स ने और उनमें से किसी की डेथ भी हुई है, दो बच्चों की, सेम फैमिली से थे वो। इस तरह की प्रॉब्लम जब हमें दिखती है, और हमारे मिनिस्टर साहब भी वहाँ पे विजिट किया था उस एरिया में, जो प्रेजेंट सेंट्रल में देखोगे आप, सेंटर सेंट्रल मिनिस्टर में आप देखोगे, यूनियन मिनिस्टर ने वहाँ पे क्या किया था, विजिट किया था। उसके बाद आपको ये देखना ज़रूरी है क्या इसके पीछे प्रॉब्लम क्या है, ये मैनेस जो है stray dogs का ये बढ़ क्यों गया है। हालांकि पहले भी था लेकिन अभी बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। क्या इसके पीछे रीज़न है, क्या हम इसकी पॉपुलेशन कंट्रोल क्यों नहीं कर पाए हैं, क्या सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट अच्छे से नहीं कर पा रहे, क्या वो रीज़न है, क्या एनजीओज बहुत ज़्यादा डॉग्स के फेवर में काम कर रहे हैं, क्या एनिमल वेलफेयर बोर्ड क्या काम कर रहा है, पॉपुलेशन कंट्रोल करने के क्या मेजर हो सकते हैं, क्या लोग जो फीड करते हैं डॉग्स को क्या वो सही है नहीं है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आप इस टॉपिक के अंदर डिस्कस करेंगे और जो आप रिपोर्ट राइटिंग के अंदर जो चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो वो सारी इसके अंदर होगी। तो वीडियो को थोड़ा स्टार्ट करने से पहले I will show you certain visuals. कुछ विजुअल्स ऐसी हैं डिस्टर्बिंग हो सकती हैं जिसमें आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि असल में प्रॉब्लम है क्या। प्रॉब्लम आप ध्यान से देखोगे, directly this person is going on a bicycle, उससे आपने देखा होगा कि स्ट्रे डॉग ने अननेसेसरली उस पर अटैक किया है। ये आप देख रहे हो वीडियोस और विजुअल्स कैन बी डिस्टर्बिंग, आप इसको बंद भी कर सकते हैं। इसके बाद ही दूसरा कपल आप देखोगे या फिर दूसरे लोगों को देखोगे जो कि स्ट्रे डॉग से एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हमने देखी है। अगेन ये लोग उन्हीं उन स्ट्रे डॉग से ही डरते हुए जा रहे हैं। तो मेरा कहने का मतलब है आपको ये जो जो ये प्रॉब्लम है सोसाइटी के अंदर जो प्रॉब्लम होती है वो शायद आपसे हमेशा पूछी जाती है, तो आपको इस तरह से ये टॉपिक प्रिपेयर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जैसे आप देखोगे डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, एसिड अटैक पे क्वेश्चन पूछा जाता है, फ्लड कहीं पे आ जाती है उस हिसाब से आपको रिपोर्ट राइटिंग पूछी जाती है। तो इस हिसाब से आपको ये जो टॉपिक है ये प्रिपेयर करना बहुत ज़रूरी है और इस पर हम प्रिपरेशन करेंगे। नाउ सी, Uh, कुछ इंसिडेंट आप लिख सकते हो रिपोर्ट के अंदर, उससे ओपन कर सकते हो अपनी रिपोर्ट की। और रिपोर्ट का आपको मैं फॉर्मेट बता दूं। रिपोर्ट के अंदर जैसे शुरुआत में तो आप लिखते ही हो कि रिपोर्टर कौन है, X Y Z, date and date हो गया, प्लेस हो गया, तीन चीज़ें लिखने के बाद आप ओपन करते हो अपना रिपोर्ट को इंट्रो से। और इंट्रोडक्शन में आप इंसिडेंट मेंशन कर सकते हो, रिपोर्ट लिख सकते हो कि क्या क्या डॉग क्या मैनेस किस हिसाब से इंसिडेंट है इंडिया के अंदर, सब कुछ मेंशन कर सकते हो। प्लस जब आप मेन बॉडी में जाते हो तो वहाँ पे जैसे मैंने आपको बोला हमेशा से, आपको कॉज एंड इफेक्ट वाली रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करनी है। मतलब कॉजेज ऑफ stray dogs और MENACE OF STRAY DOGS in urban areas and what would be the effect, क्या इफेक्ट होगा, मतलब डॉग्स की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होने से इफेक्ट क्या हो सकता है। तो ये आसान सा एक तरीका है रिपोर्ट आपको लिखने का, इसमें ना तो हुम डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स को आंसर करना होता है, डायरेक्टली आप इस हिसाब से लिख सकते हो। तो cause and effect relationship establish करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या स्टेप्स लिए हैं, प्लस लोगों ने क्या लिए हैं, क्या जो रेसिडेंशियल जो सोसाइटीज़ के लोग हैं उन्होंने क्या स्टेप्स लिए हैं to control the this dogs population और menace of this stray dogs, ठीक है। तो अभी देखो ये कुछ चीज़ें आपको कुछ इंसिडेंट पता होने चाहिए। In April a sixteen year old women in Srinagar was attacked by street dogs outside her home, इस हिसाब से आप लिख सकते हो। And this incident once again highlighted the link between solid और the urban solid waste management and stray dogs attack in Indian cities. Yes, आपको पता है जो stray dogs होते हैं बेसिकली किस पे फीड करते हैं, जो आपके जो आपका वेस्ट निकलता है घरों से। तो आपका वेस्ट जहाँ पे गार्बेज कलेक्शन सेंटर होता है यहाँ पे आपको डॉग्स की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा दिखेगी। दूसरी जगह आप देखोगे ये जो डॉग्स हैं इनको नॉर्मली लोग भी क्या करते हैं, फीड करते हैं, तो ये भी आपको देखना पड़ेगा कि प्रॉब्लम है। Now stray stray dog menace in India 2019 का एक लाइव स्टॉक सेंसस हुआ था जिसमें हमने देखा कि डेढ़ करोड़ पॉपुलेशन है इंडिया के अंदर stray dogs की। उसके बाद आप देखोगे estimated pack the number we around 6.2। अब ये तो सेंसस के अंदर था लेकिन ये नंबर बहुत ज़्यादा हो सकता है, शायद सेंसस में कुछ मिस्टेक हुई हो। अब ये सारी चीज़ें देखने के बाद हमें ये देखना है कि रीजंस क्या है स्ट्रे डॉग की पॉपुलेशन ज़्यादा होने के। पुअर वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम है, बिल्कुल है। अब डॉग्स की पॉपुलेशन आपको दिखती होगी, गार्बेज डंप साइट्स पे मिलता होगा, लैंडफिल्स में दिखता होगा। Basically they scavenge for food, तो सड़ा गला जो भी खाना इनको मिलता है ये वहाँ से फीड करते हैं। उसके बाद unplanned urbanisation, no doubt, right, lack of food and shelters, territoriality, improper sterilization and rescue centres है, टेरिटोरियलिटी भी है, वैसे आपने देखा होगा दो ग्रुप्स में फाइट होती है डॉग्स के। तो ये बहुत ही एक मालूम एक इजी सा टॉपिक है, फिर भी मैंने आप लोगों को डिस्कस कर दिया, बहुत ज़्यादा इसमें कुछ बताने का है नहीं ना। Food wastage in India, India के अंदर बहुत सारा फूड वेस्टेज होता है और फूड वेस्ट होने के बाद वो कहाँ पे जाता है, आपके जो भी कलेक्शन सेंटर्स होते हैं वहाँ पे उसको डाल देते हैं, डॉग वहाँ से क्या कर लेते हैं, वहाँ से फीड कर लेते हैं, उसको खा लेते हैं, तो उनका काम चल जाता है। तो अकॉर्डिंग टू 2021 UNEP report 931 million tons of food available to consumers and ended up in household restaurant vendors, ठीक है। तो इतना मिलियन टन जो फूड है वो क्या ख़राब हो जाता है। अब इसके बाद देखोगे the presence of free roaming dogs in urban areas it determined by the carrying capacity of the city. And what is the carrying capacity, कैसे डिटरमाइन होती है, क्या उनके लिए रहने के लिए शेल्टर है या फिर फूड है। सर्दियों में हमने देखा है दिल्ली के अंदर ये जो stray dogs होते हैं उनको हम क्या पहना देते हैं, उनके कपड़े भी होते हैं कुत्तों के, तो सर्दियों में शायद उनको प्रॉब्लम ना हो, तो इस हिसाब से हम पूरा ध्यान रखते हैं उनका। तो इससे भी इनकी पॉपुलेशन जो है इंक्रीज़ हो रही है क्योंकि उनको अटेंशन मिल रही है लोगों के द्वारा, फूड उनको मिल रहा है, ये सारी चीज़ें हमने देखी है। Now see the urban stray dogs and waste disposal कैसे इंटरकनेक्टेड है। Food and shelter will I think it's the one of the major reason behind the increase of this menace of stray dogs in urban areas. Now sanitation, assist food hunt, now impact of unplanned and unregulated urban development आप देख सकते हो। एबीसी प्रोग्राम आप देखोगे, एनिमल बर्थ कंट्रोल प्रोग्राम, क्या वो सक्सेसफुल है नहीं है, स्टेरिलाइजेशन ढंग से नहीं हुआ, म्यूनसिपलिटी म्यूनसिपैलिटीज़ जो है जो रिस्पॉन्सिबल है stray dogs को पकड़ने के लिए वो अच्छे से काम नहीं कर पा रही हैं शायद। Rabies control measures, informal measures कैसे हो सकते हैं। Now why address stray dog attack issue, क्योंकि ये vulnerability to the majorly to the poor and also to the vulnerable people like children, old age people, ना तो वो भाग सकते ना अपने खुद का प्रोटेक्शन कर सकते। Now this exposes harsh reality. Now do we need to empathize with the stray dogs? Obviously uh, to some extent we can empathize, but not uh, every time. Now we have seen abandoned and uh, the stray dogs को बहुत ज़्यादा अटेंशन दी जाती है। Basically sometimes we have seen dogs are abused. उनको हमने देखा था गुब्बारे, stray dogs के ऊपर गुब्बारे लगा के हवा वाले वो उड़ा दिया था हवा में, तो आप देखोगे एनिमल राइट्स के अगेंस्ट भी है वो। नाउ नेग्लेक्टेड कम्युनिटी गार्जियंस, ये सारी चीज़ें आप देखोगे। And why do the dog bites have to do with the this poor waste management, क्योंकि आपको पता है कई बार जो वेस्ट मैनेजमेंट प्लांट्स होते हैं वहाँ आसपास फूड होता है तो डॉग्स की पॉपुलेशन वहीं पे होती है, और जब उनको डॉग्स को वहाँ से हटाने की कोशिश होती है तो उनको लगता है ये टेरिटोरियल उनकी आ, उनकी टेरिटरी है और उनकी टेरिटरी से उनको हटाया जा रहा है, तो कुछ एक हमें कॉन्फ्लिक्ट वहाँ पे देखने को मिलता है। ठीक है, तो बहुत आसान टॉपिक है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। वेस्ट जनरेशन इंडिया थोड़ा लिख सकते हो, आपको कनेक्टिंग द पॉइंट्स करना है कि कैसे कैसे चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड है। अर्बनाइजेशन से ये प्रॉब्लम बढ़ रही है, फूड अवेलेबिलिटी करा रहे हैं, दूसरा शेल्टर, तीसरा आप देखोगे वेस्ट मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें आप इसमें जब डालोगे तो आपका बहुत अच्छी एक प्रिपेयर, एक रिपोर्ट प्रिपेयर हो सकती है। दूसरा आपको ये देखना है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या स्टेप्स लिए हैं, ये सारे वे फॉरवर्ड मैंने यहाँ पे डिस्कस कर दिया है। Develop national policy, stop gruesome brutality and encourage responsible feeding practices होनी चाहिए, increase vaccination sterilization to control the population, improve waste management system. ठीक है, तो इसमें ज़्यादा मैं डिस्कस नहीं करूँगा और ना ही शायद मुझे करना चाहिए क्योंकि इट्स एन ईजी टॉपिक, बस पॉइंट आपको याद रहने चाहिए और you need to connect the dots. Okay, thank you, thank you for all.